यह मश्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों आप शबी को बता दे कि आपके घर में जादू टोना कर रहे हैं ये तीन लोग दोसों शमे रहते हो जाएं शावधान वरना धीरे धीरे यह अपने माया जाल में आपको भशा रही है जे दोसों हम आप शब घृब के लिए बहुत ज़्यादा महत्मों और बहुत ज़्यादा लागवकारी रहने वाले हैं कि दोसों मां यह को बता दे की पचले शमेशी आपकी आश्या अउधान के कारण आप इनके जाल में बहुत इज्वितों की जुलकाल में बहुत J كان न कारण आपता दोसी की जुल्काल होते हैं भी मुशुवितों का आपको शामना करना परता है जैन दोस्म और और इनकी भनक आपको नहीं लग पाता आप इन्हें इगनौर कर देते हैं लेकिन दोस्तों हम आप शुवी को बता दे कि आज की जीडियो में हम आपको पुश्व्यक्ति के बारे में बताने वाले हैं जो कि आपके घर में तांतरिक किरिया जादू टोना कर रहे हैं सदसों केशे आपके आप उनको पने जुंकाल से निकाल सकते हैं केशे आप खुद को मुक्त कर सकते हैं उनके बारे में दोसों महतमण उपाय भी बताने वाले हैं श्राद दोसों आपकी कौन शी गलत्ति के कारण यह हूँ एक्ति आपकी जुनकाल में दस्तक दे रहा है। आखिर आपको अपने जुनकाल में अपकौन शुदार करना चाहिए। कौन सी विशेश बातों का आपको धियान रखना चाहिए। तागे दोस्तों यह व्यक्ति दोवारा आप शबी की जुनकाल में कोई भी जादू टोना तांत्रिक करिया नहीं कर पाए तो दोस्तों आज कई है वीडियो आप शबी के लिए बहुत ज्यादा महत्पुन है गरों के गोचर और पंचांग के गरना के नुशार निर्मित क्या बागा है जोगी दोस्तों आप शबी के लिए बहुत एदा खाश होँगे दोस्तों आपको बता दें कि मा आपको कुछ यशे मंत्र के बारे में बताएंगे कुछ यशे पर्दें जोई दोस्तों आप शिव की जुन काल की शारी परिशानियां धेरे धेरे खत्म हो जाएंगे उन्स कुछ में खुश्यां भरा जीवन वेथीद कर पाएंगे तो ऐसे बात करते हैं उश्य पहले दोस्तों सर पर्थन जो भी मांकाली के श्रक्त्र भक्त विडियों को देख रह बात करते हैं बहुत ही अच्छे ग्यांशे है कि कल युग में व्यक्ति की जुनकाल में एक घटना होगी कि जब एक दुसरे धनर्जित करने लगेंगे जो जदा धनर्जित करेखा उन्हें देखन के दूसरे पक्ष की लोग इष्ठय करेंगे यानि कि दोस्तों उनके ही जुनकाल में रहने वाले जो लोग होंगे वह उनसे इर्शया करने लेंगे भले उनके जुनकाल में वह कितना भी शगेशंबदी क्यों नहों कितना भी वह अपना करीबी लोग क्यों नहों उनके धन में बृत्री देखकर वह उनसे जलने लगेगा और ये उनकाल में वही उनका मुश्यबत का भी कारण बनेगा जिया दोसों पर दोसों ठीक इशी प्रकार आक्षवी के राश्य के शाथ देखा जा रहा है कि पिछले कईश्य में से जो आपके श्रब से करीवी लोग है जो आपको जान से भी ज्यादा मानते थे या फिर आप उन्हें जान से भी ज्यादा मानते थे दोसों एशी लोग आपको दुखा दे रहे हैं जै दोसों तो दोसों भुगान श्री किश्न का या अग्यान अगर आपको अच्छा लगा हो तो दोसों वीडियो को एक लाइक जरू करें और इनके लिए कमेंड बोक्स में एक दें ज हुआ कौन से तीन लोग है जो कि आपके घर पर काला जादू कर रहे हैं जो कि आपको बरबात करने की शाजिशें कर रहे हैं और दोसों आपको कौन से मंत्रों का कौन से उपाय करना चाहिए और शाथी आपको जिनकाल में कौन से गलतियां नहीं करनी चाहिए शुई बाते चलिए दोस्तों बात करते हैं, पूरे विस्तार्शी। दोस्तों यश में जो आपकी गरहों की पस्तिती है वह दर्शा रही है कि आज रात 12 बजे से आपके उपर तांत्रिक किरियाएं कुछ लोग करने वाले हैं यो के हैं तो दोस्तों आपकी जुनकाल में शंकट आने वाली है जिया दोस्तों पर दोस्तों इस बार जो आपके नेचर बहुती शीधा होता है बहुती श्रल्शोभाव के आप लोग होते हैं और दोस्तों आपके मन में कोई भी कपट नहीं रहता है दोस्तों कभी किशी को लेकर आप बुरा नहीं सोचते नहीं किसी को निचा गिराने के बारे में सोचते हैं और दोस्तों नहीं किसी को पी दोसों लोग आपके भोलेपन का फायदा उठा कर अपने जादू में आपको फशा रहे हैं। ज्यांदोस्तों पूरा सुनरी जीए आपके ही जीवन काल में रहने वाले तीन लोग जो की आज रात 12 बुजिशे आपको अपने बातों के जादू में फ़शौणे वाले हैं यहों के हैं बातों के शित अंत्रिक किरया होगी जैसे आप उनके जाल में फ़शने वाले हैं और जिस तीन गलतियों को दोस्तों आप अपने आने वाले आगे जिवन में बिल्कुल ही ना करें बिल्कुल ही ना दोराएं जया दोस्तों अभी भी आप इन गलतियों को गांट बांध लें जया दोस्तों चाहे आप कुछ भी कर लेंगे प्रंतु आपने जिवन में तीन गलतिय की भूल ज्यादोसों इस राश्री के जातक शभी को अपना मानते हैं या लोग दोस्तों एकता में विश्वास रखती हैं आप लोग सोचते हैं कि शभी का विकास एक शात होना चाहिए दोसों अगर हमारे जिन्दगी में मुशिबत आए तो शवी को एक साथ रहकर जलने चाहिए जह दोसों और वह दूसरे की शोच आप के विप्रित होती है जिये दोसों आपको बता दें आप हमेशा अपने शातियों का अपने मित्रों अपने स्तैदारों solid fakeорм ओटाते हैão जहां दोस्तों आपको बता दें कि फायदा अब के उपड़ी ख़ड़ा रहने वाला नहीं है दोस्तों शब दम दबा कर आपके पान्यों भाग जाते हैं Já दोस्तों गर आपको हमारा यह बात सच्चा लग रहा हो दोस्तों हमें कमेंड करके जरूर बताईएगा जिये दोस्तों कि आप कभी अपने जुनकाल में एशे हुए हैं जब आप अपने की गलती को अपने शर ले लिए हैं उनके मुश्यवतों को आपने बांटा है प्रणु दोस्तों बिना किसी को सोचे बिना किसी को समझे उनकी उपर भरोशा और उनकी मदद बिलकुल ही ना करें आज यह आप इनको करना बंद कर दें जिये दोस्तों आप अपने लक्ष तक पहुँच पाएंगे अगर दोस्तों आप गलती करते रहेंगे तो दोस्तों आपका द दोसों आपके दूसरी गलतियां होती है कि दोसों जिस भी वेक्ति से मुल्गात करते हैं, आप जिवन से जुड़े सबसे बड़े महतमुन बातों को शेयर कर देते हैं, तो दोस्तों यह बात को आपको ध्यान वेरकना चाहिए कि जिस भी इंसान से मिले चाहे आप शी बार बार मिले हो या फिर बहुत सालों के बात एक बार मिले हो लेकिन दोस्तों आप उनकी नजरों में अच्छा बनने के लिए कि आप अपने जिवन से जुड़े कुछ भी महत्मुन बातों को बिल्कूल भी शेयर ना करें कि दोस्तों ऐसे ही लोग होते हैं जो एक दिन ही बले आप शी मिलते हैं लेकिन दोस्तों आपके शबी बातों को जान लेते हैं और फिर आपके उपर में शंकुटों का वह इशाद जाल बिछाते हैं कि दोस्तों आप उनमें फंसते चले जाते हैं जैंदोस्तों और तिसरी गलती आपके जिवन में यहाँ है कि दोस्तों धन के मामले में किसी परहत से ज़्यादा भरुशाद ना करें क्यों दोस्तों वर्तमान शमय में पेशा ही सब कुछ है जें दोस्तों बात कड़ भी है लेकिन दोस्तों इस बात पर सच्चाई भी है जें दोस्तों आपको बता दें कि आज की दोर में पेशों को लेकर किसी का भी नियत बिगड़ सकता है दोस्तों वहीं दोस्तों करों की आ आपको बचना है। जो लोग आपके जोने काल्मी आपके पहचान में हैं। ind inve t दोस्वे मिल्वोग आपको इसे बातों में और चाहते हैं, तो दोस्वे व्यक्ति की आप पहचान करें और जून। उनसे अपना शंमन तोड़ए तो जैन दोस्तों ओर उनसे बात भी करना वंद करते Hakeầ होगं अगर आप अपने ज़ accepting विना उनकाल मेने रहें देंक तो दोस्तों दीन पर दें दिन आपकी मुश्वित हैं उनुने गई दोस्तों आपको इसकी भनक तक नहीं लगी दोस्तों आप इन्हें सचे मित्र मानते हैं आप एक्षे दुस्मनों से पीछा छुटा लेजिए वाइद बात करते हैं कि आपके जुनकाल में आपके घर पर्वार में किसने जादू टोना किया है और आखिर इंशे बसने के कि आपको कौने उपादयों को करना चाहिए तो सब्सक्राइब कौने के आपको नजर दोश कि काला जादू है तो दोसों आपको कैज ना है कि तीन लाल शुक्या मिश estás लेकर Central है आग में जलादे और जलाने के बाद अगर धूआ गंद नहीं करता हूँneys दोसों आपको श्मा जाना है कि आपके घर में किशी का ज्रादू टोना हुआ है जिए दोसों इंशे बचने के लिए आपको कौन सी उपाय को करना चाहिए दोसों आप शिपी को बता दें कि आप एक मुठी चावाग हाथ में रखकर एक आवन या पिर 108 बार ओम नम शिवाय क जाब करके पक्षियों के लिए घर शे बाहर में डाल दें इस नियम को अकेज दिन या फिरे कावन दिन तक धोराएं इशाक करने शे घर में श्रकार्त्म उर्जा उर्शांति आती है और दोसों घर परिवार में किशी प्रेत्रात्मा का शाया है या पर किशी ने काला होने लगता है और घर का वातरण बहुत ज़्यादा प्रेम पूर्ण होने लगता है इसको प्राण दोसों एक और उपाय है आपके घर में भूत प्रिर का जबी शाया होता है किशी का काला जादू होता है तो दोसों घर में व्यक्ति बीमार होने लगता है मन शांत होने रोग को दूर करने के लिए फ्रात्ना करें तो श्विगरी श्वास्त में आपका लाब होगा या परियोग श्वमार्शी शुरू करके रिवार तक लगतार शाथ दिन तक करें दोसों मंत्र है एम धन्यवाद आप शबी का दिन शुब रहें